हेलो आपके साथ मैं शेयर करने बाली हूं मौंगडाल के हलुण की रेसिपी , और ऐसह 방 밝ा कम देखते हैं मैंने किस हलुणा Araई कहीं है लाई एक कप से कुछ नहीं कुछ ए लकाले मौंगडाल से कण भारहते हैं और इसे 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो डाल में पानी है वह बहुत अच्छे से डाल अब्जॉब कर लेगी या फिर इस डाल को आप किसी टॉबल पर भी रखकर इसे पो सकते हैं किसी कपड़े पर जिसे कि डाल हमारी सूप जाए मैं इसे ऐसे ही छोड़ रही ह तो इसे ही छोड़ देते हैं 10-15 मिनट के लिए यहां पर मुख दाल को रखे वे 10-15 मिनट हो गया है और यह देखिए पूरी तरह से सूप गई है इसमें जो पानी था वह दाल ने अब्सॉब कर लिया है तो हमें इसे पोचने की ज़रुत नहीं पड़ी दस से पंदर मिनट रखने के बाद मुख दाल को डारोस करने के लिए गैस पर मैंने कड़ाई रखी है और यह धूली हुई जो दाल है इसमें डाल देते हैं और उसके बाद गैस के फ्लेम को मीडियम रखते वे और लगातार चलाते वे दाल को हम भून लेंगे अभी हम इसमें घी का यूस बि बिल्कुल भी और यहां पर जाल हमारी दिये ड्राय होना स्टाट हो रही है बस इसे लगाता है चलाते रहना है यह तो कहीं से दाल जल जाएगी और कहीं से पच्छी रह जाएगी अच्छे से पून लेंगे से इस तरीके से और इखिली-खिली हो गई है आपस में चिपक न निकाल लेती हूँ और यहां पर मैंने दाल को प्लेट में निकाल लिया है ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे और यहां पर हमारी यह दाल है बहुत अच्छे से ठंडी हो गई है अगर आपको बहुत ही जल्दी हल्वा तयार करना है तो इस तरीके से आप दाल को पहले ही रोस्ट करके रख लें किसी एरटाइट कंटेनर में और उसके बाद जब भी हल्वा बनाना हो तो इसे ग्राइंड कर ले और फटाफट हल्वा तयार कर ले तो इस तरीके की दाल हमें तयार करनी है दाल को डाल दिया है मैंने ग्राइं तो स्टोर करके भी ताकि जब हल्वा बनाना हो तो पटा पट हल्वा तयार कर लें तो चलते हैं आगे के प्रोसेस में और यहां पर ली है मैंने सेम कड़ाई जिसमें की हमने दाल को रोस्ट किया था और इसमें मैं डाल रही हूं घी तो 2-3 टेबल स्पून के करीब मैंने यह तो यहां पर गरम हो गया है तो इस-प्री में यहां पर मैं डाल रही हूं एक चमच्ची करीब सुजी तो एक बड़ा चमच्ची यहां पर ने बेशन के बेशन दाल गाहा है दोनों चीज्यों को घी के साथ गूह लेंगे थे तो एक मिनुण के करीब दोनों 3 टेबल अच्छे से भून लेंगे सुझी और बेदन के भूनने तक एक सेज़म बूणने दूरें सुझी और भूनने के तक साथ यह um चुछ जब तक कि इसका कलर ना चेंज हो जाया तब तो यहाँ पर अच्छे पर पड़े हैं वह तोड़ ले लेना इसे अगर से अगर करेंगे तो दाल को बूंते पूंते यहाँ पर दाल का अगर काफी चेंज हो गया है तो 7-8 मिनट हो गया है मुझे दाल को भूनते हुए गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो रखा है मैंने क्योंकि मूं का दाल का हल्वा लो फ्लेम पे ही अधिकतर बनता है इसे हम फ्लेम पे नहीं बना सकते नि तो यह जल जाएगा और कोई टेस्ट नहीं आएगा तो दाल यहां पर बहुत अच्छे से भून गई है और अब इसमें डाल रही है पानी एक कप के करीब पानी डालेंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल रखा हुआ यहां पर मैंने दाल हमारी अच्छे से फूल गई है और जादा इसमें गुट्निया पी नहीं पड़ी है अब इसमें हम डालेंगे दूद तो यहां पर मैं डाल लेते हूं यहां पर मैं चार कप के करीब दूद डाल रही हूं तो धीरे-धीरे हम थोड़ा-थोड़ा बूद डालेंगे और यहां पर यहां पर बैद की आ है, बैग सांब चलने को इसुद्स टालिया है, अब इस थीटेव आए खुळीए चलाते रहेंगे और यहां पर हमारा यह हलोवे काफी थीक हो गया है यह देखिए अब इसमें डाल रहे हूं गी तो दो से तीन टेबल स्पून की करीब अभी मैं इसमें गी डाल रहे हूं और गी डाले के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि हमने अभी तक यूज नहीं अभी किया है 2-3 टेबल स्पून ही शिरू में यूज किया था बीच में हमने घी बिल्कुल लेवा इस तरीके से घी डालते रहेंगे और इसे भूंते रहेंगे तो जरूरत के अनुसार इसमें हम घी का यूज करेंगे चीनी बीटी भी इसा उब भी ती शवाद के अंदूसार चीनी डाले निया है जैसा भी आपको मीठा पसंद है आप इसे मिला लेने अच्छे से और यहां पर जो मैंने चीनी डाली थी घी ईरलो भी बहुत तक हो गई है अब एसमें हम देसी घी और डालेंगे तो दो से टीन टेबल dispтоon की करीब गीज डालें जंडे फोषे 5 नापटे पीजाई आप के दे लिए घी डालने आपक हों इलाइची का पाउडर आदा चमची करीब यहाँ पर मैं इनाची का पाउडर डाल रही हूँ और मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा और पकाएंगे हलवे को यहाँ पर लास्ट में मैंने एक टेबल स्वोन के करीब गी और डाला है और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे बिल्कुल हलवे की कंसिस्टन्सी आ गई है इसमें तो इस हलवे को बनाने के लिए घी आपके उपर है कि आप इसमें कितना घी यूज करते है और इस हलवे मे इसमें डाल दीजिए ताकि अच्छा सा कलर आ जाए या फिर इसमें फूड कलर भी एड़ कर सकते हैं एकि या फिर ऐसे वेज़े से यह हलुआ हमारा दानेदार सा बना है तो मैं इसे बस थोड़ा सा और पकाती हूं तो आठ टेवल स्पून की करी यहां पर घी का यूस किया है मैंने इसे बनाने के लिए एक कब से थोड़ा सा कम तब ही हमारा ये मसकार सा हलुआ बना है यह देखिए इसका टेक्शर और यहां पर मैंने इस हलुआ के मिक्षर को पांच किनट और पकाया है और यह अब हमारा हलुआ बेलकुल पर्फेक्ट तैयार हो गया है यह देखिए इस तरिके से आप मूंकी दाल का हलुआ जरूर जरूर आप मैं का जरुआ हो मुंके पांच का Supramła मुंकि पर्फेक्राAD माण किस editsा मुंकी दाया है यह देखिए 10 क को ते बेल pulís सिए हाँ ध अवाँ期 मुंकी का पॉैंग को